प्रिय विद्यार्थियों, मानव भूगोल में मानव प्रजाति के विषय में हम आपके समक्ष एक महत्वपूर्ण जानकारी साझा करना चाहेंगे। मानव प्रजाति एक या निर्वंश एक जैविक विचार है जिसके अंतर्गत मानव वर्ग को रखा जाता है, जो वंशानुक्रम के द्वारा शारीरिक लक्षणों को समानता रखता है। इस संदर्भ में हम मानव प्रजातियों के विकास के निम्न कारकों को देख सकते हैं। स्थानांतरण की प्रवृत्ति। मानव प्रजाति कभी भी स्थायी निवास नहीं करती थी। जैसे जैसे अपने विकास काल में क्रम में वह बाद में स्थायी हुई, लेकिन पहले भोजन, आवास और प्राकृतिक सुरक्षा के लिए स्थानांतरण की प्रवृत्ति रही। इस प्रकार से आर्थर कीथ ने ग्रंथिरस का प्रभाव, हार्मोन्स के प्रभाव को भी स्पष्ट किया कि कैसे एक जैविक प्रक्रिया में ग्रंथिरस का प्रभाव देखा जाता है। जैविक परिवर्तन एवं छांट। मानव जैविक परिवर्तन एक प्रक्रिया है और वह अपनी अनुकूलता वाले क्षेत्र में रहना अधिक पसंद करता है। जलवायु के परिवर्तन के आधार पर मानव प्रजातियाँ का वितरण और स्थानांतरण हमें देखने को मिलता है। विभिन्न प्रजातियाँ विभिन्न क्षेत्रों में स्थानांतरित हुई, उनमें आपस में मिश्रण से विभिन्न दूसरी प्रजातियों का जन्म हुआ, जिसमें दोनों प्रजातियों के गुण दिखाई देते हैं। भौगोलिक एवं सामाजिक अलगाव। प्राकृतिक और सामाजिक अलगाव मानवीय प्रक्रिया है और उसके आधार पर हम ये चीज़ें देखते हैं। मानव प्रजातियों की खोज और उनकी यदि हम परिभाषाएँ देखें तो मोटे मोटी चीज़ें मैं आपके सामने साझा कर रहा हूँ। अठारह सौ छप्पन में जीवाश्म पाए गए, जिसको निएंडरथल मानव कहते हैं, जर्मनी में पाया गया। उत्तरी प्लेस्टोसिन, इसकी नई संज्ञा होमोसेपियंस या निएंडरथल कहते हैं। अठारह सौ अड़सठ में क्रोमोगोन फ्रांस में पाई गई। उत्तरी प्लेस्टोसिन होमोसेपियंस रही। अठारह सौ इक्यानवे से तिरानवे जावा मैन, जावा पूर्वी प्लेस्टोसिन होमोसेपियंस रही और उन्नीस साठ में हैंडीसैन ओल्डिवी या पूर्व प्लेस्टोसिन या होमोसेपियंस रही। बहत्तर से चौहत्तर में खोपड़ी पूर्वी तुर्कान होमो होमोहेनिलिक्स देखने को मिली। मानव उत्पत्ति के संबंध में टर्सी युग के अंत में दो लाख या बीस लाख, सॉरी, बीस लाख वर्ष पूर्व मनुष्य का विकास आरंभ हुआ। जीव विकास के क्रम में पाँच लाख वर्ष पूर्व हायोपेथिक्स वानर रूपी अर्धमानव की शाखा अलग हुई। मानव का उद्गम मध्य एशिया कार्डल लैंड माना गया। ग्रिफिथ टेलर में आसब्रेन ने तिब्बत तथा मंगोलिया को मानव का आदि क्षेत्र बताया, जबकि आर्थाइड की तथा लिंक ने आदि मानव का उद्गम बताया। अफ्रीका से बताया। वहीं पंचानन मित्रा ने निग्रोइड्स ऑस्ट्रोलाइड्स का मूल प्रदेश भारत को माना। कुछ मत मानव के पूर्वजों का उद्गम शिवालिक के दक्षिण प्रदेश को मानते हैं। प्रजातियों के संदर्भ में कुछ संबंधी पुस्तकें जैसे चार्ल्स डार्विन अठारह सौ उनसठ में ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, दक्षिण ग्रिफिथ टेलर ने उन्नीस सौ इक्यावन में geography in the twenty century प्रजातियों के संदर्भ में, एन ऑब्जर्वर ने उन्नीस सौ पंद्रह में man of the old stone, A Keith उन्नीस सौ सैंतालीस में a new theory of human evolution, L B Leakey ने उन्नीस सौ इकतीस में स्टोन एज कल्चर ऑफ केनिया और पंचानन मित्रा ने उन्नीस सौ सत्ताईस में प्री हिस्टोरिक इंडिया की बात करी। हेडन ने 1924 में द रशिया ऑफ मैन और ग्रिफिथ टेलर ने उन्नीस सौ उन्नीस में प्रवास कटिबंध प्रजातियों से प्रिय विद्यार्थियों, ये सब जानकारियाँ को इस प्रकार से शेयर हम इसलिए कर रहे हैं कि प्रजातियाँ किस किस प्रकार से किन किन क्षेत्रों में विभिन्न विद्वानों ने इसका अध्ययन किया। अठारह सौ उनसठ में चार्ल्स डार्विन ने ओरिजिन ऑफ स्पेसीज में सिरस्के या कपाल सूचकांक सेफेलिक इंडेक्स सिर की चौड़ाई अपॉन सिर की लंबाई गुणा सौ के आधार पर विभाजन किया। सिर की आकृति लंबा सिर, लंबा सिर जैसे डोलिसियस सेफेलिक 78.5 से कम, जो पापुआ नीग्रो एस्किमो निग्रोड पाई जाती है। मध्य सिर मेसोसेफेलिक 78.6 से 82.5 बुशमैन हॉटेंटॉट भूमध्य सागरी नॉर्डिक। चौड़ा सिर ब्रासियोसेफेलिक बयासी पॉइंट पाँच से अधिक यूरेस्टिक मंगोलियन आल्पस कार्पेथियन आदि।
उसी प्रकार से नासा सूचकांक नोडल, जिसको हम नोजल इंडेक्स कहते हैं, नासा सूचकांक सूचकांक निकालने का तरीका सूत्र है नाक की चौड़ाई बटे नाक की लंबाई गुणा सौ। ये चौड़ाई और लंबाई में को सौ से भाग देकर सौ से गुना किया जाता है। हेडन ने सिर की बालों की बनावट के आधार पर मानकर उन्नीस सौ बयालीस में पुस्तक द रिसर्च ऑफ मैन लिखी, जिसमें बहुत ही पतली नाक नाक की आकृति की जब नोजल इंडेक्स की बात कर ही रहे हैं तो उसमें पतली नाक इसको लेपोथोसाइन या उससे पत, उससे और थोड़ी सी हम बात करें बहुत पतली नाक, इसको हाइपरोपैथिक और मध्यम नाक मैसो चपटी चौड़ी प्लेट्यूर। ये जो नाक सूचकांक है ये पचपन से कम, सत्तर से कम, सत्तर से चौरासी और चौरासी से अधिक प्रजाति काकेशियन, काकेशियन नॉर्डिक, मंगोलाइन, निग्रोइड्स देखने को मिलती है। उसी प्रकार से हेडन ने जो बालों के सूचकांक के बारे में बताए तो बालों के प्रकार में सीधे बाल जिसको लेट्रिचिक कहते हैं, ये बाल हमें मंगोलाइड्स में देखने को आ, देखने को मिलते हैं। वेवी कट मंगोलाइड्स में, ऊन जैसे बाल निग्रोइड्स में और सीधे बाल काकेसाइड्स में देखने को मिलता है। उसी प्रकार से जबड़ों के फैलाव या उदहनता के इधर आगे की ओर बढ़ा हुआ है जबड़े वाले, मध्यम आगे की ओर बढ़े हुए जबड़े वाले या बहुत कम आगे की ओर बढ़े हुए जबड़े वाले नीग्रो, ये जो है नीग्रो, मंगोलाइड्स, काकोसाइड्स। प्रिय विद्यार्थियों, नाक, सिर, कपाल, जबड़ा, बाल, ये सब का विश्लेषण इसलिए किया जा रहा है कि हम उनको देखकर विश्व की जो तीन मुख्य प्रजातियां हैं, तीन मुख्य प्रजातियां हैं निग्रो, मंगोलाइड्स और काकोसाइड्स, इनके विषय में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। उस प्रकार से शरीर के कद के आधार पर देखें तो नादा नाटा कद, मंझला कद, लंबा कद और बहुत लंबा कद को आधार पर हम लोग देखते हैं। 148 सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर के नाटक कद है जो मुख्यतः पिग्मी, चीनी, जापान, पेरू, दक्षिण भारत। मझला कद एक सौ उनसठ से एक सौ अड़सठ मलेशिया, पूर्वी सुमात्रा, न्यू गिनी। लंबा कद एक सौ उनहत्तर से एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर भूमध्य सागरीय तथा ऑस्ट्रेलिया। बहुत लंबा कद एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर के आधा ऊपर अल्पाइन, यूके, ऑस्ट्रेलिया, रूस, स्कॉटलैंड में देखने को मिलता है। रक्त लक्षण के आधार पर A Caucasoids, B Mongoloids, C A B Negroids और ओ अमेरिकन इंडियन, पश्चिम ऑस्ट्रेलियन, जापानी में देखने को मिलता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, हम लोग ने प्रजातियों की उद्गम से लेकर और उनकी भौतिक विशेषताओं के विषय में आपके सामने चर्चा करी।
मानव प्रजातियाँ का अध्ययन विशेष तौर पर यदि हम इसकी अवस्थाएँ की बात करें तो प्लेस्टोसिन के प्रारंभ की अवस्था से लेकर ऑस्ट्रेलोसेपियंस, जिंथ्रोफिलिप्स मानव, प्लेस्टोसिन मानव, जावा मानव, पैकिंग मानव, अटलांटिक मानव, इसके आधार पर भी देखते हैं। जीवाश्म का मानव विकास, डायोपेथिक्स मायोसिन, डायोपिथिक्स, रामापिथिक्स, ऑस्ट्रेलोपिथिक्स, सिंथेपेथिक्स, निएंडरथल मानव, क्रोमैग्नन, फ्रांस, ग्रिमल्डी, चांसलर। तो प्रिय विद्यार्थियों, हमने विभिन्न प्रजातियों का उनकी विशेषताओं के आधार पर अध्ययन किया। विभिन्न प्राकृतिक परिवेश में, पर्यावरण में किस प्रकार से जातियां निवास करती हैं और अपना को विकसित करती हैं, उनकी भौतिक विशेषताओं का अध्ययन किया और वो पर्यावरण पर्यावरण के साथ किस प्रकार से एक साझा वो रखती हैं, उस विषय में भी चर्चा करी। प्रजातियां मानव भूगोल का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसमें उनकी वितरण और उनकी विशेषताओं के विषय में अध्ययन किया जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।